साथियों नमस्कार आज हम जन्सरोकार मंच टॉंक के तत्वाधान में जो वारता करने जा रहे हैं कि कोरोना महमारी के बाद उभरता परिद्रश्च है इस भारत के संदर में भी ये परिद्रश्च से कैसा बन सकता है क्या संभावना हैं इन सब बातों को किंद्रित करके ये चर्चा हम करेंगे जन्सरोकार मंच के तमाम पदाधिकारियों को और ऑनलाइन जुड़े और तमाम मेरे अपने साथी और जन्सरोकार मंच के साथ पर्तिबद्था रखने वाले राजिस्थान के और देश के सभी साथियों आप सब से रूबरू होते हुए अच्छा लग रहा है और इस बातचीत को अपचारिक धंग से शुरू करते हैं दुनिया में इस उभरते परिद्रश्य को समझने के लिए एक मोटा माटी कुछ खाका हम अपनी समझ को आसान बनाने के लिए खीच लेते हैं कि हम और आप सब मुझूदा दुनिया में जहां रह रहे हैं वो कैसी है और वो कैसे कैसे बनी है मोटे तोर पर अगर पूरी दुनिया का एक खाका हम बनाएं तो दुनिया दो तीन तरह के हिस्सों में तो बड़ी साफ नजर आती है दुनिया के एक देश वे हैं जो बहुत सक्तिसाली हैं सम्रद हैं और हर तरह की सुक्स्विधाव टेक्नलोजी और हर तरह के संसादनों से भरे हुए हैं एक दूसरी दुनिया है जो उस दुनिया की नकल करते हुए विकास के उसी मोडल को अपनाते हुए उनकी तरफ बढ़ना चाती है या उनकी तरह का बनना चाती है उन्हें हम विकास सील देशों का एक वर्ग कहते हैं उसमें हम भारत जैसे देश भी हैं विक्षित दुनिया को अपना मोडल मानकर भारत जैसे बहुत से देश दुनिया में दूसरी स्रेणी में आते हैं एक तीसरी दुनिया है जिसे थर्ड वर्ड कहते हैं जो एक गरीब विश्व है गरीब दुनिया है जो अपने हालातों से जूज रहा है अपने अस्तीत की लड़ाई लड़ रहा है और इस कोरोना मामारी के दुरान भी उसकी सुद्वुद लेने वाला कोई नहीं है और वह उसी हालात में अपने अस्तीत को बचाने की जद्दो जहात के साथ इस दुनिया में एक्स्प्लोइट हो रहा है तो यह जो तीन क्लास हम समझने की कोशिश कर रहे हैं, बनाने की कोशिश कर रहे हैं, इस से पूरी दुनिया का एक उभरता परिदर्श से समझने में हम सबको आसानी होगी. विकासील देश हैं, विक्सित देश हैं और तीसरी दुनिया के गरीब मुल्क हैं। दो दसक उसके पूरे हो रहे हैं, और उसमें हम एक महामारी का सामना कर रहे हैं। तो विकास के इस मोडल को अगर देखा जाए, जो 19-20 और 21 सदी तक बनता विगड़ता दिखाई दे रहा है, तो यह जिन साचों डाचों के साथ घड़ा गया, उन्हें अगर मोटा माटी एक फ्रेम में करके देखते हैं, सोसल साइन्स के लोग समझने की सुईदा से इन अउधारनाओं को बनाते हैं, वो समझने में एक आसान करती हैं हमारे काम को, एक उपनिवेश वाद का दोर था, जो पूरी सदी, उन्निसवी सदी पूरी दुनिया पर हावी रहा, उपनिवेश वाद का मतलब के दुनिया के कुछ देशों का राज पूरी दुनिया पर था, जिसमें ब्रिटेन, फ्रांस और यह सब पूरी दुनिया थी, यह देश थे और बाकी दुनिया इनकी कलोनिय थी तो यह उपनिवेश वाद का दोर था। उसके बाद First World War हुआ, कुछ मुल्क उसमें बहार आये। सेकिंड वर्ल्ड वार हुआ कुछ मुल्क उन इस्थीतियों परिस्थीतियों से उभर कर लड़ धगड़ कर पूरी दुनिया में उस तरह से नई दुनिया बनी और सेकिंड वर्ल वार के बाद कुछ विश अस्तर पर ऐसी संस्थाएं भी अस्तीत में आई जिन्होंने कहा कि हम दुनिया को एक सभ्य और सुन्दर दुनिया बनाने में मेहनत करेंगे और पूरी दुनिया में शांती कायम कर विकास का एक ऐसा मोडल डवलप करेंगे जिससे दुनिया के सभी देश तरक्की करें सभी देश जो बुनियादी संकटों से उभर रहे हैं उन सब को उससे उभरने में मदद करेंगे इस तरह के संगठनों की एक पूरी लंबी सुची है जिसमें आप विस बैंक कह सकते हैं विस स्वास्त संगठन कह सकते हैं अंतर रास्टा कोस कह सकते हैं और ऐसी एक पूरी लंबी लिस्ट है इन तमाम संगठनों ने ये एक जिम्मा लिया और ये हवाला दिया अपने बनत कि हम एक अच्छी दुनिया बनाने की तरफ सारी दुनिया को एक सम्रस्ता के साथ और गैर प्राबरी से उभारने के परियास करेंगे और सब मिल जुलकर एक अच्छी दुनिया बनाएंगे इस बाचीत के साथ एक बात और समझ लेने चाहिए कि विकास के जिन जिन अवस्थाओं से या विकास के जिन जिन चरणों से गुजर कर आज 21 वी सदी के इस सब्वह समाज में हम और आप उपस्थित हैं ये मोटा माटी इसे भी तीन अवस्थाओं में बाटा जा सकता है पहला फेज समाज का था जब समाज बना समाज अस्तित में आया और समाज ने अपने धंके तोर तरीके अपनाए अपनी एक संस्करती खड़ी की अपने नियम काइदे बनाएं याना समाज में एक सहयोगात्मक ववस्था बनाई याना कि सब एक दूसरे को ऐसे सुपोर्ट करेंगे इस तरह हमारी सामाजिक संस्थाइं होंगी और हम परिवार बनाया धर्म भी बनाया और और इस तरह की एक पुरी ववस्था कायम करके एक सब्षा समाज बनाने की दिशह में अकरसर हु tumis और काफी हद तक उसमें समाज की अवस्था में समाज ने बड़े अस्तर पर अवस्था की समाज की अवस्था की ड्राइफ ओस जिसे हम सन्चालक सक्ती कहते हैं जिसके इर्दगीर्द वो पूरा चलता है तो कल्चर होती तो किसी भी समाज की संजकरती कैसी है वो कैसे बनी है वो समाज को चलाने का model उसके development का model सब स्व तय होता है तो समाज ने एक संचकर्ती बनाई और संचकर्ती ने अपने जो नियम, काइदे, नौर्म, वैलू, जीवन, मुल्य, यह सब बनाए उसके अनुसार समाज ने एक बड़े अस्तर पर दुनिया में तरक्की की क्योंकि हम तो बिल्कूल एक जंगली अवस्था से निकल कर आये ते और फिर एक सब्बे समाज की दिशा में बढ़ने का सब ने फैसला किया और सब उस तरफ बढ़े भी उसके बाद समाज में जो कुछ ऐसी अरजक्ताएं थी या समाज में जो कुछ ऐसी कमिया थी उनका हवाला देकर सरकार जिसे हम कहते हैं सरकारे उन्होंने कहा कि समाज में बहुत गहर बराबरी है समाज में एक वर्ग दूसरे वर्ग का सोशन करता है समाज में एरजकता है नियम, काइदे कानून फॉलो नहीं होते हैं हम एक सरकार बनाते हैं और सरकार एक regulatory body की काम करेगा जहां जैसी जुरूरत होगी उसके अनुरूप नियम काइदे कानून ये सब बनेगा और ये पूरी दुनिया में चला क्योंकि ऐसा नहीं है कि दुनिया आज ही जुड़ी हुई है दुनिया हमेशा से एक दूसरे के संपर्क में आती जाती रही है जैसे हम युनान के विचारक पहले से पढ़ते हैं युनान में में क्या था कैसा था मिश्र में क्या था यहां क्या था चीन में क्या था भारत में क्या था दुनिया पहले से अपने ढंक से एक दूसरे से और एक दूसरे को फॉलो करती रही एक दूसरे के डवलप्मेंट मोडल को लेती रही तो राज्य जब अस्तित में आया राज्य ने समाज की जो बेसिक मूल इकाई थी वैक्ति उसको समाज के वैक्ति को मद्दाता में कनवर्ट करने के पूरे परियास किये और उसमें वो बहुत हद तक सफल भी रहा क्योंकि उसे तो अपनी शक्ति बढ़ानी थी अपना बहुमत बढ़ाना था और अपने ढंके इस्टिटु दुनिया में पूरे दुनिया के देशों की समविधान बने और सब समविधानों ने अपने अपने ढंक से अपने अपने समाजों को नियंत्रण करने के रूल रेगुलेशन चीजे तै करी जिने हम कानून कहते हैं वो सब क्या है कानून या नियम कोई ऐसी बहुत ऐसी आइ स्टेट मजबूत हुआ अब यह तो एक डवलप्मेंट का फेज है चीजे आगे बढ़ती है अब 20 सदी में बाजार इंट्रोडीज हुआ बाजार पहले से भी था लेकिन वह इतना ताकतवर होता गयार उसने उस कदम को उस तरफ बढ़ाना चाहा कि अब आगे का नियामक सक्ती मैं बनूँगा और चीजे मैं तै करूँगा तो बाजार जब अपने आपको ताकतवर बनाता है तो क्या होता है कैसे होता है एक समझने की बात है जैसे समाज बना था समाज की आधार भूत पावर तक ताकत क्या आती संचकर्ती है ना समाज अपनी संचकर्ती के हिसाब से चलता था संचालित होता था राज्य बना राज्य की संचालक शक्ति कौन बनी राजनीती पॉलिटिक्स संविधान बने काईदे कानौन बने दुनिया में एक नियंत्रण की एक अलग वबस्था बनी और फिर तीसरा फेज जो डवलप हुआ वह हुआ अब बाजार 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 की ड्राइब फॉर्स बाजार की ड्राइब फ़ॉस ञाल एक पाजार को किसने संबल लिया जैसे समाज को संचकर्थिने दिया था इस्तेट को सरकार को राजनिती ने दिया था और बाजार को टैक्नोरोजी ने दिया तो यह सारी चीजे हम जोड के जब इस पूरे परिद्रश्य को समझेंगे तो हमें समझना आसान होगा मैं आपको बिनावजे बहुत दूर ले जाना चाहता था लेकिन थोड़ा सा इस पूरे परिद्रश्य को समझने के लिए ये बेसिक चीजे समझना जरूरी था तो मैं इसलिए आपको थोड़ा दूर त जिसकी संचालक सकती है टेक्नोलोजी तो यह जो पूरा परिद्रस से डवलप हुआ और यह जो बाजार मजबूत हुआ यह हुआ जैसे वर्ल्ड वार के बाद उपनिवेश वाद का दोर खतम हुआ उपनिवेश वाद के दोर के खतम होते ही हम उदारवाद के दोर में दुनिया परवेश हुई उदारवाद दुनिया ने आपको थोड़ा उदार बनाया एक दूसरे के लिए खोला एक दूसरे के लिए लेन देन बाजार एक्चेंज करना यह सब बढ़ा और पूरी दुनिया का एक दूसरे के साथ इंट्रेक्शन भी ब बाजार अपना लगातार विश्तार करता गया लगातार विश्तार करता गया अब इसमें दिक्कत ये हुई कि इस बाजार की ताकत में अर्थ ववस्था मजबूत तो हुई लेकिन इसमें कुछ देश जैसे कुछ लोग मजबूत होते हैं ऐसे ही कुछ देश मजबूत हुए इन जो देश मजबूत हुए उन्हें बताने कि आपको जरुत नहीं कौन मजबूत हुए, सबसे ज़्यादा इस पूरे दोर में अमेरिका मजबूत हुआ, चाइना मजबूत हुआ, क्योंकि उसने उस बाजार के पूरे अप्रोच को, बाजार के दरस्टी कौन को बहुत जल् जनीज मोडल है, पूरे बाजार का, इस विकास का, इस डवलपमेंट का, और विकास सील देश, डवलपमेंट की या बाजार की इसी होड का, इसी मोडल का पिछा कर रहे हैं, ऐसा ही बनना चाते हैं, भारत भी उस दोड में हैं, और भारत भी दुनिया की पांच वी बड़ से मेहनत करके पर्चम भी तरफ में दर्ज होते हैं और लगातार उस तरफ बढ़ रहे हैं अब यह लग बहस है कि विकास का यह मोडल कैसा है अच्छा है बुरा है नहीं है यह हमें अपनाना चाहिए नहीं अपनाना चाहिए इस बहस को फिलाल इस्थागित करते हैं मैं सिधा कोरोना संकट पर आता हूँ अब कोरोना संकट ऐसे दोर में आया जब दुनिया एक बाजार्वादी वर्चस की होड़ में एक दूसरे के साथ compete कर रही है एक दूसरे के साथ परतियोकिता कर दी है और यह परतियोकि दो देशों के बीश तो रूप में महासक्ति हैं क्योंकि जो और बाकी देश बाजार के तोर पर मजबूत हैं वो इसलिए महासक्ति के रूप में हम लोगों को अपील नहीं करते कि उनका आकार इतना बड़ा नहीं है वो दुनिया में ये दो इतने बड़े देश हैं कि इन्होंने अपने आपकी उप इंटरनेशनल मीडिया में और इस पूरे सिनेरियों में एक कयास लगाए जा रहे हैं महामारी को लेकर कई तरह की कल्पनाएं एक तो यह है कि यह चाइना में यह वाइरस बना और चाइना से किसी तरह से लीक हुआ और यह पूरी दुनिया में फैला कुछ लोग जो चाइन बन करने के लिए अमेरिकन एक चाल है अमेरिका ने हमारे यहां अमेरीकी सेना अभ्यास के लिए आयए उन्होंने परियावरण के कारण पैदा हुआ तो इन सारी चीजों को भी अगर हटा दें तो इन में एक कोमन बात है वो कोमन बात ये है कि चाहे कोई सी बात भी मानली जाए लेकिन ये बात सच है कि ये मानाव निर्मित है ये इसके पीछे ये ये जो डिसास्टर है ये है या हुमन मेड है इसे आदमी ने बनाया है या इसके पीछे समाज है चाहे वो एन्वार्मेंट के कारण आया है और चाहे वो चीन की चाल है और यह वो किसी की चूक है बसरते इसने पूरी दुनिया को परभावित किया और पूरी दुनिया में कोरोना महमारी के तोर पर कि इस पूरी हमारी के फैलने से कुछ चीज़ सइयोग वस रही। जैसे भारत के संदर में मैं इसे एक बड़ा संयूग कहता हूँ बड़ा संयूग इसलिए कहता हूं कि चाहे तो इसे हम लोगों के environment के कारण कहो ह। या खान-پान के कारण कहो या हमारीuli के कारण कहो या हमारी या उस तरह के संकट भारत में वो नहीं दिखा पाया और हम एक समलने की स्थिति में लगातार पिछले 6 महिने से बने हुए हैं इसमें कोई सक नहीं है इसका स्रे हमें कुदरत को नैचर को या किसी को भी देना चाहिए चाहिए इसकी जो भी वज़े हो इसमें सबसे कि उसकी ज़्यादा और सबसे ज़्यादा पॉल भी उसी, क्योंकि वह अपने आपको एक दुनिया की सबसे बड़ी ताक्षात अष्ति मानता है अपने आपको टेक्नolोजी में अपने आपको मैडिसेंस में अपने आपको तमाम चीजों में किसी भी चीज पर नियंत्रण पाने में एक बहुत एहम कंट्री के तोर पर उसे दुनिया के अंदर देखा जा सकता है। दूसरा चाइना चाइना में भी कोई उसका कोई कम इफेक्ट नहीं रहा उसे भी लोकडाउन करना पड़ा और दुनिया में सबसे पहले लोकडाउन वहीं रहा। जो 2400 घंटे अपना प्रोडक्शन ना रोकता हो जो 2400 घंटे काम करने से ना चूकता हो और अपने उत्पादान और अपने प्रोडक्शन अपने माल के तोर पर मार्केट में पूरी दुनिया में अपनी पता का फैलाने वाला चीन अगर महिनों लोकडाउन कर सकता है तो ये क औरंकट का या Corona महामारी का डर तो है इसमें कोई सक नहीं है चाहे उसने उस्सपर नियंतरण पाने का कोई भी मोडल अपनाया हो इस बात को भी इसमें देखने की बात है इस बात को देखना इसलिए जरूरी है क्योंकि जिस भाइस को लेकर आज हम और आप रूबरू है वो यह कि कोरोना महामारी के बाद की दुनिया कैसी होगी कोरोना महामारी के बाद की दुनिया कैसी बनेगी कोरोना को लिए यहां पूब अनु मारी के बाद जो संकट निपटेगा उसके बाद का वर्ल्ड कैसा होगा इसमें बहुत क्योंकि भाविश्य के थे की बात है इसे अ 누ुबाbour debatt कि उसे वबहुत इसपस्त रूप से ना भी कहा जाए ना भी संजा जिने बहुत विश्वास के साथ कहा जा सकता है कि भावी दुनिया ऐसी बनने जा रही है क्योंकि उसमें से बहुत कुछ हिस्सा आपको और हमको देखने को इसपस्ट नजर आ रहा है इस पूरी महामारी का सामना करने के लिए गोर से देखे आप कि दुनिया ने जो तोर रही के अपना है और दुनिया ने जो एक पूरा मॉडल क्रियेट किया वही भावी प्रिद्रश्य बनाने के पीछे मुख्य रूप से एक नियामक मॉडल होगा एक मुख्य सक्ती होगी यह मैं इसलिए कह रहा हूँ कि भविष्य की जो दुनिया बनेगी वो वैसी ही बनेगी जैसा हम इस संगर से पार पाने के लिए एक मॉडल क्रियेट करेंगे और वो मॉडल किन किन रूपों में आपके हमारे सामने आ रहा है उसे आप देख सकते हैं एक तो चीन के अंदर इस महामारी पर नियंतरन पाने के लिए क्या मॉडल बना गया किस तरह की तोड़ तरीके वहां रखे गए और किस तरह से काबू पाने का एक धाचा खड़ा कि आप मैं रहा है दूसरा मॉडल अमेरिका के पास है क्योंकि दुनिया के पास ये दो ही ऐसे नकल करने की चीज़ें हैं जिनने पूरी दुनिया मॉडल मानती है इनकी तरफ देखती है चाह या बुरा है और तीसरा जो छुट मुट एक दुनिया के अन्य देशों में भारत सामिल है, विकास जील डेस हैं, उनमें जो कुछ घट रखा हैं और तीसरा जो खेमा है जिसकी में अशुरू में बात की, घरीब दुनिया, उसका इस महामारी के समय में कोई नाम लेवा तक नहीं है। उन देशों में क्या हो रहा है कहां क्या घट रहा है कैसे हो रहा है किसी को कोई पता नहीं उन मुलकों में कहां डॉक्टर्स की जरुरत है कहां कीट्स की जरुरत है कहां दवाव की